हाय एवरीवन, आप लोग मुझसे लेबर को लेके बहुत सारे क्वेश्चंस पूछते हो, labour pains, delivery, even OPD में जब मैं पेशेंट्स देखती हूँ तो एक ही क्वेश्चन रहता है कि मैम दर्द होगा तो कैसे पता चलेगा, दर्द तेज हो गए और रास्ते में Delivery हो गई तो क्या होगा, कैसे पता चलेगा हमको कब हॉस्पिटल आना है। उस पर मैं काफ़ी वीडियोज़ बना चुकी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये होता है कि मेरे पहले नॉर्मल Delivery नहीं हुई थी, सिजेरियन हुआ था, तो इस बार क्या नॉर्मल हो सकता है, या फिर क्या हम दर्द सहन कर पाएंगे, बहुत डर लग रहा है, बहुत टेंशन है, क्या वो टाइम पास आ जाएगा तो हमको कैसे पता चलेगा। माएँ भी डरी हुई हैं, उनकी माएँ भी डरी हुई हैं, यानी कि जो नानी बनने वाली वो भी डरी हुई है, जो दादी बनने वाली वो भी डरी हुई है। तो बेसिकली आज मैं आपको एक मोटी मोटी तौर पर बताऊँगी कि एक्चुअली Delivery एकदम से नहीं होती कि दर्द शुरू हुआ और फटाफट Delivery हो गई। स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री, स्टेज फोर, हर Delivery के चार स्टेज होते हैं। ये चार STAGES हम लोग मेडिकल स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं। आज मैं आपको एक छोटा सा संक्षिप्त, छोटा सा एक क्रिस्प वीडियो बना के आपको बताऊंगी कि एक्चुअली स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री और स्टेज फोर क्या है। ठीक है, तो एंड तक जरूर बने रहिएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं स्टेज वन की। अब आपको पता है कि प्रेगनेंसी पूरे नाइन एंड हाफ मंथ्स की होती है, अराउंड फोर्टी वीक्स हम लोग हफ्तों में गिनते हैं। तो जो आपका एल एम पी है उसमें आप पूरे नौ महीने ऐड कर दो। जैसे फर्स्ट मार्च का एल एम पी था, आपने नौ महीने ऐड करी तो बना फर्स्ट दिसंबर, उसमें सेवन डेज और ऐड कर दो तो एट्थ ऑफ दिसंबर आपका ई डी डी बनेगा। अगर आपका डॉक्टर नहीं भी बताना है तो भी आप खुद कैलकुलेट कर सकते हो। आपके एल एम पी में nine months plus seven days add कर दो, यह आपका ई डी डी बन गया। अब सोनोग्राफी जो शुरू में चार महीने के अंदर अंदर होती है, सिक्स वीक्स पे, एट वीक्स पे, ट्वेल्व वीक्स पे, इवन सिक्सटीन, फोर्टीन, एटीन वीक्स तक जो सोनोग्राफी होती है वो सबसे एक्यूरेट होती है। उसकी जो ई डी डी है वो आपकी डेट से मैच होती है। अगर आपकी डेट्स गलत हैं तो हम सोनोग्राफी की डेट को सही मानेंगे। अगर मान लीजिए सोनोग्राफी में ई डी डी दो हफ्ते ऊपर नीचे आ रहे हैं, यानी कि एक हफ्ते से ज़्यादा की डिस्पैरिटी है और वो सोनोग्राफी आपके शुरू के चार महीने में हुई है, तो हम मान के चलेंगे कि सोनोग्राफी सही कह रही है, आप गलत कह रहे हैं, आपकी बॉडी के अंदर ओवुलेशन लेट हुआ है। बट अगर आपने सोनोग्राफी लेट कराई है छठे सातवें महीने में और शुरू में जो सोनोग्राफी हुई थी वो आपकी ई डी डी से मैच हो रही है, एल एम पी वाले ई डी डी से, बाद में नहीं हो रही, इसका मतलब बच्चे की ग्रोथ में कोई दिक्कत हुई है। तो ग्रोथ से रिलेटेड हम वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, उस पर मैं नहीं जाऊंगी। मैं आपको बता रही हूँ ई डी डी। ई डी डी यानी कि एक्सपेक्टेड डेट ऑफ Delivery जो होती है, हम जो कैलकुलेट करके देते हैं या फिर जो सोनोग्राफी की मशीन कैलकुलेट करती है, वो चालीस हफ्ते की होती है। चालीस हफ्ते से तीन हफ्ते पहले सैंतीसवें हफ्ते पे थर्टी सेवन वीक्स पे हम मानते हैं कि आप टेक्निकली टर्म प्रेगनेंसी पे आ गए, यानी कि बच्चा पूरी तरह से बन चुका है। अब कल परसों मेरे पास एक ओपीडी में पेशेंट आई थी, उसको लग रहा था मेरे को अब Delivery करानी है, मैं थक गई बच्चा कैरी करके। थर्टी सिक्स वीक्स थी, उसको पहले सिजेरियन हो चुका है। अब उसको ये समझ में नहीं आ रहा कि मुझे नॉर्मल कराना है कि सिजेरियन। वो कहती है अगर सिजेरियन कराना है तो आज ही कर दो ना मैडम, अब नहीं सहन होता, हल्का हल्का दर्द हो रहा है, हल्का हल्का डिस्कम्फर्ट हो रहा है, जो कि हो गई ऑब्वियसली नाइन मंथ्स हैं, प्लस ऑलरेडी एक स्कार्ड यूट्रस है, यूट्रस पे ऑलरेडी एक स्कार लगा हुआ है, तो वो थोड़ा सा पेन करना शुरू करता है एंड टाइम पे, क्योंकि बच्चे का सिर बड़ा हो जाता है। बट मैंने उसको मना किया तो उसको थोड़ा सा लगा ऐसे कैसे मैडम ये क्या, मैं कहा देखो थर्टी सिक्स वीक्स पे टेक्निकली आपका बच्चा प्री टर्म है, टेक्निकली 37 वीक से पहले हम सिजेरियन इलेक्टिव नहीं करते, प्लान करके नहीं करते। अगर इमरजेंसी होगी तो 34, 32 पे भी करते हैं, बट जब सब कुछ सही चल रहा है तो हम कोशिश करते हैं कि बच्चे को 37 के बाद ही टच करें और मैक्सिमली हम उसको आगे डिले करते हैं 38 तक। ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। 40 वीक्स की ईडीडी होती है, अगर नॉर्मल Delivery करानी तो हम 40 हफ्ते तक वेट करते हैं, उसके बाद भी Delivery नहीं होती तो हम कलर डॉपलर करके देखते हैं बच्चे को नुकसान तो नहीं हो रहा है, ब्लड सप्लाई सही है कि नहीं, तो एक हफ्ते और वेट करते हैं। अगर प्लान सिजेरियन है तो 37, 38 के आसपास करते हैं। 38 से आगे इसलिए नहीं जाते, कई पेशेंट बोलते हैं आगे कर देते हैं बाद में कर लो, नहीं। क्यों? क्योंकि जब आपने ऑलरेडी प्लान करा है सिजेरियन तो आप अपने आप को खतरे में मत डालो या बच्चे को खतरे में मत डालो। 38 से 40 वीक्स के बीच में मैक्सिमम डिलीवरीज होती हैं। अगर आपको दर्द शुरू हो गया रात के 2 बजे 3 बजे, आप भाग कर आए, मान लो आपके बच्चे को एक्चुअली नॉर्मल Delivery नहीं करा सकते थे, से फॉर एग्जांपल वो उल्टा है या आड़ा है या आपके पेट में ऑलरेडी 2-3 बार सिजेरियन हो चुका है, आपके यूट्रस पे कट्स लग चुके हैं, ऐसे केस में जब आप इमरजेंसी में दर्द लेकर आओगे तो ज़्यादा रिस्की हो जाता है, आपको कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा होंगे, बच्चे को कॉम्प्लिकेशंस ज़्यादा होंगे, सिजेरियन की जो हीलिंग पावर है वो कम रहेगी। इसीलिए जो लोग इलेक्टिव प्लान सिजेरियन कराते हैं 37 टू 38 वीक्स के बीच में कराएं, 37 से पहले ना कराएं, 38 के बाद रुकने का कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, तो अब आते हैं ईडीडी। अब आपको पता है आपका ईडीडी 40 हफ्ते का है, उससे 3 हफ्ते पहले आपको दर्द कभी भी आ सकता है। हम प्री टर्म की बात नहीं कर रहे जो टाइम से पहले होते हैं, हम बात कर रहे हैं कि अब आपका 37 हो गया है, डॉक्टर ने आपके टेस्ट कर लिए, सब कुछ नॉर्मल है, उन्होंने बोला अब आप घर जाइए, जब आपको दर्द हो तब आइए। आपको 2 हफ्ते का टाइम दे दिया, 2 से 3 हफ्ते का, कि भाई ईडीडी तक आप वेट कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको क्या होगा, अब आपको पता होना चाहिए स्टेज 1 स्टेज 2 क्या होता है। स्टेज 1 होता है जब आपको दर्द आने शुरू होते हैं, ऐसे दर्द जो कि सहन नहीं हो रहे हैं, शुरू शुरू में सहन हो जाते हैं क्योंकि वो 5-5 2-2 3-3 मिनट के गैप से आते हैं, धीरे धीरे वो हर 1 मिनट पे आने शुरू हो जाते हैं या फिर कई बार हर 50 सेकेंड्स 40 सेकेंड्स पे आने शुरू हो जाते हैं। जब ये दर्द असहनीय हो जाते हैं तो आप हॉस्पिटल आते हैं। ये पूरी स्टेज 1 चल रही है, यानी कि जब आपको दर्द शुरू हुआ, वो भी ऐसा दर्द जिसमें कि आपके बच्चे ने नीचे धक्का लगना शुरू हुआ बच्चे को, उस धक्के की वजह से आपके बच्चेदानी के मुंह ने खुलना शुरू करा, आपकी जो पानी की थैली वो बननी शुरू हो गई, हल्का सा आपको ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आना शुरू हो गया जिसको हम शो बोलते हैं। तो ये सारे चेंजेस जब आने शुरू होते हैं इसको हम स्टेज 1 ऑफ लेबर बोलते हैं। स्टेज 1 खत्म होती है जब डॉक्टर बोलते हैं कि अब बच्चेदानी का मुंह पूरा खुल गया है, अब Delivery होने वाली है। और कई बार आप डॉक्टर के मुंह से सुनेंगे ओके पूरा रास्ता खुल गया है, अब आपको जोर लगाना है, या फिर आपके अटेंडेंट्स आपके घर वालों को बोलेंगे रास्ता पूरा खुल चुका है, अब हम वेट कर रहे हैं बच्चा नीचे आने का। ठीक है, तो स्टेज 1 होती है कमर का दर्द, पेट में दर्द, उल्टी आना या फिर ब्लड मिक्स डिस्चार्ज आना, पानी की थैली फूट जाना, ये भी स्टेज 1 में ही हो जाता है क्योंकि एंड टाइम तक आते आते जब आपके दर्द तेज हो जाते हैं, या तो डॉक्टर अपने आप एआरएम कर देते हैं, यानी कि आर्टिफिशियली आपकी मेम्ब्रेन्स रप्चर कर देते हैं देखने के लिए कि भाई अंदर कोई मिकोनियम तो नहीं है, या फिर कई बार रप्चर करने से आपके दर्द बढ़ाने के लिए वो ऐसा करते हैं, या आपकी थैली अपने आप फट जाती है। तो ये हो गया स्टेज 1 जिसमें कि आपको पेन किलर इंजेक्शंस भी दिए जाते हैं कभी कभी। मान के चलिए लेबर पेन को हम किसी भी इंजेक्शन से बंद नहीं कर सकते। बहुत से लोगों के दिमाग में अफवाह है, मिथ है कि हम पहली Delivery में उस डॉक्टर के पास गए थे, उसने तो रात में उसको नींद आ रही थी, डॉक्टर को सोने के लिए उसने मेरे को इंजेक्शन दे दिया, खुद भी सो गई, मुझे भी सुला दिया। मैंने कई बार सुना है पेशेंट के मुँह से। मैं पेशेंट को बोलती हूँ अगर आपको लेबर पेन आ रहा है तो कोई भी डॉक्टर नींद नहीं ले सकता, क्योंकि आपको नींद नहीं आएगी। आपको मैं कुछ भी इंजेक्शन दे दूँ आपका दर्द खत्म नहीं होगा। जो फॉल्स पेन होते हैं ना, जो गैस की वजह से होते हैं या फिर हल्का हल्का यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है क्योंकि आप उस तैयारी कर रहा है Delivery की, वो होते हैं फॉल्स पेन्स। उसको हम पेन किलर इंजेक्शन देके, बस्कोपैन या कोई भी देके, या फिर आपको अगर कॉन्स्टिपेशन है एनीमा लगा के आपका दर्द कम कर सकते हैं। प्रॉपर लेबर पेन्स आपके किसी भी इंजेक्शन से कम नहीं होंगे, तो इस गलतफहमी को दिल से निकाल दें, ठीक है। तो आपका फर्स्ट स्टेज शुरू हो गया, आपको पेन when हो गया, आप हॉस्पिटल आ गए। अब जब आपका बच्चा दिखने लगेगा नीचे कि रास्ता पूरा खुल गया है, बच्चे का सिर दिख रहा है, उसको बोलते हैं सेकेंड स्टेज। सेकेंड स्टेज में पेन बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ऑब्वियसली आपको बिल्कुल पॉटी का प्रेशर लगता है क्योंकि बच्चे का सिर बिल्कुल उसी रास्ते से निकल रहा है जहाँ पर पॉटी और विजाना है। विजाना से आ रहा है लेकिन पीछे पॉटी का रास्ता है और आगे यूरिन का रास्ता है, तो बहुत सी पेशेंट को यूरिन भी रुक जाता है। जोर लगाते समय उनको यूरिन पास होता है, जोर लगाते समय उनको पॉटी भी आती है बाहर, but that is very natural, ठीक है, क्योंकि इतना बड़ा बच्चे का सिर जब बाहर आता है तो प्रेशर बहुत तेज होता है और मैक्सिमम पेन होता है इस समय। इस समय आपका कॉन्ट्रैक्शन भी बहुत हाई जा रहा होता है। अगर आपके डॉक्टर सीटीजी कर रहे हैं, जैसे कि मैं अपनी पेशेंट्स को जब Delivery कराती हूँ, कंटिन्यूस सीटीजी चलता है जिससे मैं बच्चे की धड़कन को मॉनिटर कर सकूँ। पेशेंट भी चिल्ला रही होती है, हम बार बार धड़कन की मशीन नहीं लगा सकते, तो हम पेशेंट को धड़कन की मशीन के साथ बांध देते हैं, सीटीजी कंटिन्यू कर देते हैं, जिससे बच्चे की धड़कन हमको दिखती रहे लगातार, ठीक है। तो जब दर्द आता है तो बच्चे का सिर दबता है, बच्चे का सिर दबता है तो धड़कन थोड़ी गिरती है। आप अगर अवेयर हैं, आपने देखा होगा आपके डॉक्टर थोड़ी सी परेशान होती होंगी Delivery के समय कि अरे धड़कन गिर रही है, जल्दी करो जल्दी करो। तो जब धड़कन गिरती है तो कभी-कभी इतना ज़्यादा गिर जाती है कि हमको आपको बाईं करवट लेटाना पड़ता है, आपको ऑक्सीजन देना पड़ता है, आपका जो फ्लूइड चल रहा है अगर उसमें ऑक्सीटोसिन यानी कि सिंटो है तो उसको बंद करना पड़ता है, उसको बंद करके आपको फ्री फ्लूइड्स देने पड़ते हैं जो कि प्लेन फ्लूइड्स होते हैं, जिससे कि बच्चे को अच्छे से प्लासेंटा के थ्रू अच्छे से ब्लड मिले, फ्लूइड मिले, ऑक्सीजन मिले और बच्चे की धड़कन रिकवर कर जाए। ऐसे केसेस में अगर रिकवर नहीं करती है, धड़कन बहुत ज़्यादा गिर जाती है, यानी कि बच्चे के गले में या तो टाइट लूप्स फंसे हुए हैं, बच्चे की गर्दन टाइट हो गई है, या फिर कभी-कभी बच्चा फंस जाता है नीचे आने के बाद, पूरा रास्ता खुलने के बाद भी बच्चा, मैंने पहले बताया था ऐसे आना चाहिए, ऐसे करके ऐसे आना चाहिए। ये बच्चे का आगे वाला सिर है, ये वाला हिस्सा, और ये इसका नाक मुँह इस तरह से वो बाहर निकलता है। अगर ये बच्चा ज़रा सा भी टेढ़ा है, ऐसे उल्टा है, ऊपर देखते हुए आ रहा है, इसको बोलते हैं मैल पोजिशन। अगर बच्चा सही सिर नीचे नहीं ला रहा है सही तरीके से, तो कई बार पूरा रास्ता खुलने के बाद भी ये फंस जाता है, ठीक है। इसकी डिटेल्स में नहीं जाएंगे, बट आपको बता दूं कि ये सब कारण होते हैं कब आपका सेकंड स्टेज में यानी कि फुल डायलिटेशन होने के बाद भी सिजेरियन होता है। तो पेन बहुत ज़्यादा होता है, पॉटी का प्रेशर लगता है, यूरिन का प्रेशर लगता है, और बच्चे की धड़कन गिर सकती है। ये सारी चेंजेस सेकेंड स्टेज में होते हैं। फिर आते हैं थर्ड स्टेज। बच्चे की Delivery के बाद से आंवल की Delivery तक होती है थर्ड स्टेज, यानी कि बच्चा निकल गया, बच्चे को पीडियाट्रिशियन ने ले लिया, अब आपकी आंवल बाहर लटक रही है। आपकी आंवल की जो कॉर्ड होती है, जो बच्चे की नाभि से काट के हम बाहर निकालते हैं, उसको हम आधा घंटा देते हैं निकलने के लिए। नॉर्मली पाँच सात मिनट के अंदर ही निकल जाती है। किसी किसी केस में जिसमें प्रीवियस सिजेरियन है, कभी कभी ये आंवल अंदर फंस जाती है, सिजेरियन के टांकों में फंस जाती है। ऐसे केसेस में डॉक्टर आपका एमआरआई या फिर एक कलर डॉपलर जरूर कराएंगे Delivery से पहले, देखने के लिए कहीं ये प्लासेंटा उस टांकों के अंदर तो नहीं फंसा हुआ है। उसको बोलते हैं प्लासेंटा एक्रीटा। प्लासेंटा एक्रीटा बहुत डेंजरस कंडीशन होती है, इसकी डिटेल्स में हम नहीं जाएंगे। बट अगर ये आंवल निकल रही है अपने आप नॉर्मली, तो कभी-कभी डॉक्टर आपके यूट्रस पे हल्का सा मसाज करेंगे, आपका ये Delivery होते ही सिंटो जो आपकी ड्रिप चल रही थी उसमें और ज़्यादा ऑक्सीटोसिन डाल, डाल देंगे, जिससे यूट्रस कॉन्ट्रैक्ट हो जाए। यूट्रस जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट होगा आंवल अपने आप पुश होकर बाहर आ जाएगी। तो जब तक आंवल बाहर नहीं आती उसको थर्ड स्टेज बोलते हैं। उसके बाहर आते ही थर्ड स्टेज खत्म। बाहर आते ही क्या होगा, जैसे ही आंवल बाहर आएगी आपको चिल्स आने शुरू हो जाएंगे, आपकी बॉडी में चिल्स आ जाएंगे, राइगर्स आ जाएंगे, यानी कि आपको कपकपी छूटेगी, क्योंकि सडनली हार्मोनल सारा जो डिसबैलेंस होता है, सारे हार्मोन्स फ्लश आउट होते हैं, तो आपको ठंड लगेगी, आपकी ड्रिप बंद करेंगे, आपको चादर उड़ा देंगे, एसी बंद कर देंगे। मोमेंट्री होता है पाँच दस मिनट के लिए, फिर ठीक हो जाता है। और लास्ट स्टेज होती है स्टेज फोर, यानी कि वो एक दो घंटे जब आपको ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है कि भाई कोई और कॉम्प्लिकेशन तो ना हो जाए, पेशेंट को सांस की तकलीफ ना हो जाए, एमनियोटिक फ्लूइड एम्बोलिज्म ना हो जाए, टेम्परेचर ना बढ़ जाए और कोई दिक्कत ना हो जाए, ब्लीडिंग तो नहीं है, पीपीएच तो नहीं है। तो ये सारे चेंजेस जो हैं स्टेज फोर में होते हैं। तो stage one, stage two, stage three, stage four. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो, क्योंकि यह आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि Delivery एकदम से नहीं होती, दर्द आते ही नहीं होती। एक कंडीशन होती है प्रेसिपिटेट लेबर, जिसमें कि तीन घंटे के अंदर सब कुछ हो जाता है, वो यस बहुत ही रेयर है, बट वो थोड़ा डेंजरस हो सकता है। बट अदरवाइज आप बिल्कुल तसल्ली से अपने घर जाएं और जब आप तैयारी कर रहे हैं लेबर रूम में आने के लिए तो अपना बास्केट पूरा तैयार रखें। Thank you very much. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। मेरे को मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे फॉलो करिए और मेरे से पर्सनली कंसल्ट करने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें या फिर वेबसाइट के थ्रू जाके पेमेंट कर सकते हैं। Thank you.